नमस्कार, AquaTreat में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। ये aquatic weed management का लास्ट और थर्ड पार्ट है। इसमें हम लोग जलीय खर पतवार प्रबंधन के बारे में जानेंगे। तो शुरुआत करते हैं। Here we go to our first slide. Water milfoil, ये पानी की सतह पर पाया जाता है। ख़ास तौर से ये यूरोप और एशिया में का मूल निवासी है, लेकिन ये कहीं भी पाया जाता है और उत्तरी कनाडा से लेके दक्षिण अफ्रीका तक और एशिया में हर जगह पाया जाता है। इसका काफ़ी व्यापक भौगोलिक और जलवायु वितरण है। ये submerged पौधा है, यानी कि जलमग्न है और स्थिर और धीमी गति से चलने वाला अगर कहीं पानी है तो उसमें ये बहुत अत्यधिक तेज़ी से बढ़ता है और बहुत आक्रामक हो जाता है और इतना घना जाल बनाता है कि इसमें किसी भी प्रकार का कोई भी कल्चर कर पाना बहुत मुश्किल होता है। टू 4-D, डिक्वैट या endothall किसी का भी इस्तेमाल किया जा सकता है, सब बराबर रूप से प्रभावी है। रशेज़, ये अक्सर जो है ख़राब गुणवत्ता वाले पानी में, नम मिट्टी में और इस सब जगह पर ये काफ़ी तेज़ी से उगता है और काफ़ी इसके जो पत्ते होते हैं वो सुई की तरह, तलवार की तरह होते हैं, तना अंदर से खोखला होता है और ज़्यादातर ये जो है पानी के अंदर उगते हैं और ऊपर की तरफ निकल करके एक काफ़ी ज़बरदस्त जो है घना स्ट्रक्चर बनाते हैं। ख़ास तौर से इनका इस्तेमाल होता है झोपड़ी को बनाने के लिए और डलिया बनाने के लिए, इन सब बनाने के लिए इनका काफ़ी इस्तेमाल होता है। इसके लिए पेनॉक्सिसुलम या ग्लाइफोसेट इसका इस्तेमाल करिए, ये काफ़ी इफ़ेक्टिव होता है। सेजेस तो सजावटी घास और रश के साथ ही समूहीकृत होते हैं, इन्हें एक साथ जाना जाता है। ये सभी प्रकार के पौधे वनस्पतिक रूप से भिन्न होते हैं, लेकिन दिखने में एक तरह से लगते हैं, क्योंकि प्रत्येक की जो आवश्यकताएं हैं वो अलग-अलग हैं, इसलिए वो अलग-अलग तरह से उगते हैं। जैसे जो अच्छी घास होती है, सच्ची घास होती है, वो ज़्यादातर खुली धूप वाले स्थान पर वातावरण से निकलती है, जबकि सेजेस जो है ये छाया और नम या सूखी मिट्टी के चरम सीमा को भी सहन कर लेगी और नम मिट्टी, दलदली या ज़मीन, दलदली ज़मीन या उथले पानी में भी ये अच्छी तरह से हो जाते हैं। इनके लिए एमाज़ेपिर या ग्लाइफोसेट या पेनॉक्सिसुलम इनका इस्तेमाल करें।
वाटर लेट्यूस या वाटर कैबेज, ये जलीय बारहमासी पौधा है। वाटर लेट्यूस जो है घने मैट बना देता है, जो नौका चलाने के लिए, मछली पकड़ने के लिए या अन्य किसी भी गतिविधि को करने के लिए पूरी तरह से असंभव कर देता है। ये मैट जो होते हैं ये हवा और पानी के इंटरफेस को अवरुद्ध कर देते हैं, जिससे ऑक्सीजन का स्तर बहुत कम हो जाता है और पानी की गुणवत्ता भी ख़राब हो जाती है। उसके परिणाम स्वरूप मछलियाँ मर सकती हैं और जो जलीय जीव हैं, वनस्पति हैं, उनकी विविधता में भी कमी आ जाती है। इसके लिए एमाजोपिर, ग्लाइफोसेट या बिस्पायरीबैक, इन सब का इस्तेमाल करें तो इनसे निजात मिलेगी। कुछ कॉमन एक्वाटिक हर्बिसाइड्स के बारे में बात करते हैं। copper sulfate आमतौर पर कॉन्टैक्ट एल्गीसाइड है, इस तरह से इसका इस्तेमाल होता है। हालांकि तांबा जो है वो मछलियों के लिए जहरीला भी हो सकता है, खासकर तब जब एल्कलिनिटी जो है वो 50 मिलीग्राम से कम हो। और हमेशा एल्कलिनिटी के हिसाब से ही इसकी डोज copper sulfate की तय की जाती है। और अगर 20 मिलीग्राम पर लीटर से कम है एल्कलिनिटी एज कैल्शियम कार्बोनेट, तो ये बहुत ही ज़्यादा जो है जोखिम भरा हो सकता है और अगर टेम्परेचर ज़्यादा है तो इसका उपयोग करने से बचना चाहिए। ये 8% copper sulfate का सॉल्यूशन है। टू 4-D जो है ये एक ट्रांसलोकेटेड हर्बिसाइड है, यानी कि ये पौधे के भीतर चलता है, जिसका उपयोग जलमग्न खरपतवारों को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। ये तरल और दानेदार दोनों रूप में उपलब्ध है, या तो ईस्टर या तो अमीन रूप में उपलब्ध होता है, और दोनों में से कोई भी आप इस्तेमाल करें वो दोनों ही सुरक्षित है। लेकिन जो इसका अमीन वाला फॉर्म है वो थोड़ा कम विषैला होता है और ये इस्तेमाल के लिए ज़्यादा बेहतर साबित हो सकता है। डिक्वैट जो है ये एक तरल संपर्क हर्बिसाइड है, जिसका उपयोग तैरते हुए या इमरजेंट यानी कि उभरने वाले या जलमग्न submerged या रेशा युक्त जो शैवाल है उनको नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। जब उभरते पत्तों पर ये लागू किया जाता है तो डिकॉर्क का उपयोग जो है उसके साथ गैर आयनिक सर्फेक्टेंट का भी इस्तेमाल किया जाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो अच्छी तरह से उसके ऊपर फैला देगा। और जिस जगह पर मिट्टी हो या काफ़ी मडी माहौल हो वहाँ पर, या पानी काफ़ी टर्बिड हो, गंदा पानी हो, वहाँ पर डिकैट का इस्तेमाल मत करें, क्योंकि वहाँ पर वो उनके साथ बाइंडिंग कर लेता है और ज़्यादा प्रभावी नहीं हो पाता है। जो भी चीज़ इस्तेमाल करें वो USFDA के या गवर्नमेंट के गाइडलाइंस के अनुसार ही इस्तेमाल करें, ये बहुत ज़रूरी है।
endothall भी एक कॉन्टैक्ट हर्बिसाइड है, यानी कि संपर्क से काम करता है, जो तरल या दानेदार दोनों रूपों में उपलब्ध है। ये डायपोटेशियम साल्ट या मोनोपोटेशियम साल्ट दोनों में उपलब्ध है। जो डायपोटेशियम साल्ट होता है उसका आमतौर पर जलीय कृषि में अनुप्रयोगों में किया जाता है। हालांकि जलीय खरपतवार के नियंत्रण करने के लिए दोनों यौगिकों की अलग-अलग क्षमताएं हैं। endothall का अमीन वाला जो फॉर्म है वो कई जलमग्न पौधों के लिए और शैवाल के लिए बहुत ज़्यादा प्रभावी होता है, और जो डाइपोटेशियम वाला फॉर्म होता है वो डूबे हुए खरपतवारों के लिए ज़्यादा नियंत्रण करने के लिए प्रभावी होता है। ग्लाइफोसेट एक ट्रांसलोकेटेड हर्बिसाइड है जो आमतौर पर तटरेखा के वनस्पति या उभरते हुए जो जलीय खरपतवार हैं उनको नियंत्रित करने के लिए उपयोग में किया जाता है। यह खरपतवार के फूलने या फलने की अवस्था में अगर इसके ऊपर हम लोग इस्तेमाल करेंगे तो उस समय ये सबसे ज़्यादा प्रभावी होता है। और इसमें भी जो नॉन आयनिक सर्फेक्टेंट है वो अगर मिला लिया जाए तो इसका प्रभाव जो है वो काफ़ी बढ़ जाएगा। फ्लोरिडॉन ये भी एक ट्रांसलोकेटेड हर्बिसाइड है जो पौधे के अंदर मूव करता है। इसका इस्तेमाल अधिकांश जलमग्न और <clears throat> इमरजेंट खरपतवार को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। ये तरल और पैलेटेड फॉर्म दोनों में उपलब्ध है। आमतौर पर इस्तेमाल की जाने वाली जो weedicide और हर्बिसाइड हैं, फ्लोरिडॉन जो है वो स्पॉट ट्रीटमेंट के लिए बिल्कुल प्रभावी नहीं है, यानी कि पूरे तालाब का इलाज करना चाहिए तब ये इफ़ेक्टिव होगा। और ये धीरे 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 इफ़ेक्टिव होता है और बहुत धीरे तरह से डिज़ोल्व ऑक्सीजन का कंजम्पशन करके प्लांट को मरने पर मजबूर करता है और उसे डिकम्पोज कर देता है। जो भी आप हर्बिसाइड या weedicide इस्तेमाल करें वो USFDA या गवर्नमेंट की गाइडलाइंस के अनुसार ही होना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है, इसका विशेष ध्यान रखिए। Aquatic weed management का ये थर्ड और आखिरी पार्ट समाप्त हुआ। उम्मीद है आप लोगों ने कुछ सीखा होगा इससे। तो इसे प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अल्लाह हाफिज़, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।